हेलो फैंस, कैसे हैं आप? बढ़िया, मस्त रहिए, चुस्त रहिए और एंटरटेनमेंट का मज़ा लेते रहिए। ये एंटरटेनमेंट की दुनिया है, कब कहाँ क्या हो जाए कुछ पता नहीं चलता है। लेकिन जब भी किसी नए शो का प्रोमो आने वाला होता है, कुछ भी होने वाला होता है, तो पुराने शो जो खतरे में होते हैं या जो अच्छी टीआरपी नहीं दिए होती, उनकी सर्चिंग ऑलरेडी बढ़ जाती है। या ये कहें कि फैंस सोचने लगते हैं कि जो नया शो है ये किस शो को रिप्लेस करेगा। जो भी शो खतरे में होते हैं उन्हीं के सब नाम सर्च करने लगते हैं। तो ऐसे ही अभी कुछ दिन यानी कि दो दिन पहले ही जो है कलर पे एक नए शो का प्रोमो आया है, मेरा बलम थानेदार। तो ऐसे में ये शो काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में पहले से ही छाया हुआ था। इस शो में जो आपको कास्ट नज़र आने वाली है, या ये कहें कि जो है आपने जो प्रोमो देखा है, इस तरह के प्रोमो आप पहले भी देख चुके हैं, जहाँ पे जो है आप छोटी उम्र में शादी नहीं कर सकते। इस चीज़ के लिए तो कलर का शो काफ़ी ज़्यादा फेमस है, बालिका वधू जैसे शो। ऐसे में ये शो shahi sumeet मैम के शो का है। ऐसे में shahi sumeet एक नया शो ला रही हैं, मेरा बलम थानेदार। ऐसे में मैम ने पहले ही बोला है कि मुझे बेस्ट टाइमिंग चाहिए। अभी कलर ने ना तो हाँ कहा है ना ही ना, बस ये कहा था आप अपना प्रोमो लॉन्च कर दीजिए। ऐसे में उनका प्रोमो लॉन्च होते ही सर्चिंग बहुत तेज़ी से पकड़ी है, क्योंकि उसमें sargun panday जो नज़र आ रहे हैं। ऐसे में इससे पहले भी शशि मैम के शो meet में वो काम कर चुके हैं, जो जी टीवी पे आपने आशीष सिंह के साथ meet पे जो है इनकी जोड़ी देखी थी। लेकिन अगर बात करें कि ये शो किसे रिप्लेस करने वाला है और ये शो कब रिलीज़ होगा, गूगल की मानो तो ये जो है आपको दिसंबर के सेकंड या थर्ड वीक में शुरू हो जाएगा। ये शो नवंबर में शुरू नहीं होगा, कहावत तो यही है। बाकी अगर टीआरपी इस हफ्ते की किसी शो की भी डाउन होगी, उसके बावजूद ये शो जल्दी से वो टाइम ले लेगा। फिर चाहे वो कौन से शो हैं, आपका udariyan है जिसमें अंग जो है आपके गौतम विज को लाया गया है ताकि जो है वो शो की टीआरपी संभाल सके। लेकिन आपको बता दें पहले से कलर की टीआरपी में इम्प्रूव हुआ है। फिर आता है आपका नीरजा, जो काफ़ी लंबे टाइम से नीरजा से जो टीआरपी मांगी हुई है वो नहीं दे रहा है। ऐसे में नीरजा में भी काफ़ी हाई वोल्टेज ड्रामा के साथ ट्रायंगल लव की स्टोरी नज़र आ रही है। फिर आता है आपका सुहागन। ये जो सुहागन तीसरे नंबर पे शो बताया है मैंने, इसके चांसेस ज़्यादा लग रहे हैं, सुनने में आ रहा है। सुहागन जो है आपका सिक्स ओ क्लॉक पर जाएगा और सिक्स थर्टी पे शशि मैम का Show Mera Balam Thanedaar आएगा। ऐसे में प्रोमो को देखकर फैंस खुश नहीं हुए, लेकिन प्रोमो काफ़ी देखा गया है।
ऐसे में प्रोमो में नॉर्मली स्टोरी लग रही है कि जो है छोटी उम्र की लड़कियों से शादी करने नहीं देगी और खुद छोटी उम्र में प्यार में बन जाएगी और प्यार में शादी करेगी, फिर चाहे वो मजबूरी में करे चाहे जैसे भी। कहानी की स्टोरी तो ज़बरदस्त लग रही है, लेकिन किसी का कहना है कि इमली का रीमेक होगा। इमली जो आप कलर पर सॉरी स्टार पर देख रहे हैं, उसी के जैसी स्टोरी जो है आपको इसमें कुछ नज़र आएगी। वो तो जब शुरू होएगा तब पता चलेगा, लेकिन ये शो दिसंबर के सेकंड या थर्ड वीक में शुरू होगा। और बात आती है कि ये शो किसे रिप्लेस करेगा, तो ज़्यादा जो इसके चांसेस लग रहे हैं वो सुहागन पे लग रहे हैं कि सुहागन को शायद रिप्लेस कर सकता है। लेकिन सुहागन को जो है इन लोगों ने मार्च तक का टाइम दिया हुआ है, तो मुझे नहीं लगता ये सुहागन को हटाएंगे। लेकिन हाँ, मुझे ज़्यादा चांसेस जो है udariyan के लग रहे हैं। हो सकता है ये udariyan को जो है रिप्लेस करें, क्योंकि शशि मैम का शो meet सेवन ओ क्लॉक पर जी टीवी पे आ रहा था, तो शशि मैम ने अपना सेवन ओ क्लॉक का शो meet जो है ऑफ एयर कर दिया है। अगर आप जी टीवी देखते हैं तो उस पर meet सीरियल आता था, वो अब बंद हो गया है। तो ऐसे में मुझे इसकी ज़्यादा चांसेस जो लग रहे हैं वो मुझे इसके जो है udariyan के लग रहे हैं। तो ऐसे में आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी जानकारी के लिए लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।